पेसेप HDFC बेंक का एक powerful application है जिसमें आपको काफी सारे features मिलते हैं इसमें आपको एक wallet मिलता है जिसके साथ आपको virtual card भी मिलता है इसमें आप UPI link कर सकते हैं और आपके bank का जो debit card और credit card है वो भी इसमें आपको show होता है इसके लावा recharge और bill payments के सभी features इसमें मिलते हैं अगर आपका HDFC bank में account है तो आपको कोई दूसरा application जैसे की phone पे और paytm यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है इस application में आपको wallet और UPI के सभी features मिलते हैं तो आज की सीडियो में मैं आपको page app application का एक overview देने वाला हूँ तो चैलिए शुरू करते हैं पिली स्टूर से page app new version install कर लेना है इसका link आपको वीडियो के description में भी मिल जाएगा open करने पर इस तरह का user interface देखने को मिलेगा let's get started इसमें आप एक mobile number डाल कर proceed करेंगे अगर आपके mobile में दो sim हैं तो आप sim select कर लेंगे किस sim से आप page app account create करना चाहते हैं जैसे कि मैं sim 1 यहाँ पर select कर लेता हूँ इसके बाद send SMS एक SMS send किया जाएगा आपके sim को verify करने के लिए HDFC bank में जिस name से आपका account है वो name आपके सामने आ जाएगा इसके बाद proceed इसके बाद आपको verification करना होगा verification आप तीन तरीकों से कर सकते हैं credit card, debit card और customer ID जैसे कि अगर आपके पास credit card है तो यहाँ पर आप credit card के last four number center कर देंगे अगर आप debit card से verify करना चाहते हैं तो आप यहाँ use another card पर click करेंगे आपके सामने debit card आ जाएगा इसमें आप debit card के last four number center करेंगे इसके बाद verify account and link cards पर click करेंगे page app के साथ जितने भी cards को link किया गया है वो सब आपके सामने आ जाएंगे जिसको आप remove करना चाहते हैं आप इस तरह से remove कर सकते हैं जैसी कि मैं इस credit card को remove कर देता हूँ card remove हो जाएगा इसी तरह से अगर आपको और card set करने हैं तो आप यहाँ से add कर सकते हैं करना है तो bank account पर click करेंगे किसी भी bank account को आप set कर सकते हैं जैसे कि मेरा account है HDFC में तो यहाँ पर मैं HDFC को select कर लूँगा HDFC में जितने भी accounts होंगे वो सब आपके सामने आ जाएंगे जैसे कि HDFC bank में मेरा current account है तो वो यहाँ पर add हो गया है इसके बाद proceed इसके बाद आप एक UPI number create कर सकते हैं अगर आप अपने mobile number को ही UPI number बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ terms को accept करेंगे और create UPI number पर click करेंगे और अगर आप किसी और number को अपना UPI number बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ custom number पर click करेंगे जो भी आप UPI number create करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर enter करेंगे इसके बार terms को accept करेंगे और create UPI number पर click करेंगे तो आपका एक UPI number create हो जाएगा जिससे कोई भी किसी भी UPI application के थुरू आपको पैसे transfer कर सकता है page app wallet create हो चुका है इसमें आपको एक virtual debit card भी मिलता है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यनि आपके wallet में जो भी balance होगा उस balance को आप इस virtual debit card से भी use कर सकते हैं page app account set हो चुका है इसमें wallet, virtual card, debit card, credit card, UPI सभी यहाँ पर link हो चुके हैं अगर आप HDFC bank के customer हैं तो आपकी full KYC automatic हो जाती है इसके लिए आप profile पर click करेंगे KYC status पर click करेंगे तो इसमें आप देख सकते हैं full KYC complete हो चुकी है जिसकी validity है lifetime इसमें आपको उपर मिलता है QR code scanner जिससे आप किसी भी QR code को scan करके payment कर सकते हैं send money पर click करेंगे तो आपको और भी options मिल जाएंगे जैसे कि यहाँ पर आप कोई भी number, UPID या bank account के through पैसे transfer कर सकते हैं second option आपको मिलता है bill और recharge इस पर आप click करेंगे तो यहाँ से आप सभी तरह के recharge और bill payments कर सकते हैं इसमें आप wallet पर click करेंगे तो आपके सामने wallet की details आ जाएगी wallet में आपको एक virtual card मिलता है जिसको आप online shoppings और payments के लिए use कर सकते हैं आपके wallet में जितना भी balance होगा उस balance को आप इस card से use कर सकते हैं add money पर click करके आप अपने wallet में balance add कर सकते हैं wallet से आप bank account में भी पैसे transfer कर सकते हैं wallet के transactions देख सकते हैं और यही से आप statement भी download कर सकते हैं आपके bank account का जो debit card और credit card है उसको भी आप यही पर देख सकते हैं की तरफ से आपको जो physical debit card मिला है ये वही है यहाँ पर आपको virtual debit card मिल जाएगा तो अगर आपके banker debit card खोया जाता है तो यहाँ पर आप उसको virtually देख सकते हैं इसमें आपको काफी सारे features मिलते हैं इसको use करने में आपको काफी मज़ा आएगा I hope के वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए अपने friends के साथ share करिए और अगर आपके मन में कोई confusion है तो आपनी चेक comment करके पूर सकते हैं